तो यहाँ यूपी बीजेपी की ओर से पाँच जगह kisan sameelan का आयोजन किया गया है। इस सम्मेलन के जरिए किसानों को कृषि कानून के लिए जागरूक किया जाएगा। kisan sameelan को नया रूप देने के लिए बीजेपी ने भी कमर कस ली है। सम्मेलन के जरिए किसानों को फायदा पहुंचाया जाएगा। इस पूरे मुद्दे पर सहकारिता मंत्री मुकुट बिहारी वर्मा से हमारे सहयोगी रामानुज ने खास बातचीत की।
जहां एक और किसान आंदोलित है, वहीं बीजेपी ने भी अब किसान को मनाने और किसान को समझाने के लिए कमर कस ली है। अब kisan sameelan के जरिए जिले जिले जाकर बीजेपी समझाएगी कि आखिर कृषि बिल क्या है। हमारे साथ मौजूद हैं मुकुट बिहारी वर्मा जी, इनको भी एक प्रभार दिया गया है अमेठी का। सर, कैसे देखते हैं कि अब किसान सम्मान की बात हो रही थी, फिर अब किसान सम्मेलन हो रहा है, क्योंकि लगातार जो किसान जो आंदोलन कर रहे हैं उसके लिए।
देखिए, हमारी सरकार के लिए किसान आराध्य है। हम भारत माता के पुजारी हैं और भारत माता की पूजा तभी पूरी होगी जब गांव गरीब किसान, झोपड़ियों का इंसान और बेरोज बेरोजगार नौजवान का उत्थान होगा। और इसी क्रम में हम चल रहे हैं। किसानों के ए पल पल हमारी सरकार किसान के लिए सोच रही है। जितना किसानों के लिए हमारी सरकार ने किया है, दूसरी किसी सरकारों ने उधर सोचा नहीं। हम चाहते हैं किसान की उपज बढ़े और उपज बढ़े इस नाते जितनी भी उसको सुविधाएं दी जा सके, खाद की, पानी की, बीज की, वो दी जाए। हम चाहते हैं कि किसान का जो उत्पाद तैयार हो तो उसको अच्छी मार्केट मिले। हम चाहते हैं कि किसान यदि उत्पाद अपना रख ना पाए तो रखने के लिए हम उसको वो स्थान दें। हम चाहते हैं कि किसान अपना उत्पाद जहाँ चाहे वहाँ बेच पाए, इस प्रकार के हम सुविधाएं दें। माने मोदी के रहते किसान का अनभला हो ही नहीं सकता, भला और भला ही होगा। इस प्रकार से कृत संकल्प होकर हम लोग किसानों के लिए काम कर रहे हैं।
लेकिन आखिर सर, विरोध जो चल रहा है उसके बाद विपक्ष भी इस पूरे किसान विरोध के अंदर या किसान प्रदर्शन के अंदर अपना समर्थन दे रहा है, तब कैसे देखते हैं आखिर?
वास्तव में देखिए, जो kisan andolan जो हो रहा है, एक तो विपक्षी दल हैं, उनको कोई विषय नहीं मिल पा रहा था। चुनाव में हारने के बाद उनको लगता है कि कुछ ना कुछ जो मिल जाए उस पर खड़े हो जाना चाहिए, इसलिए वो कर रहे हैं। कुछ किसानों के नेता हैं जो अपनी नेतागिरी को बरकरार रखने के लिए सब कर रहे हैं। सामान्य रूप से नब्बे प्रतिशत किसान तो वो आंदोलन के पक्ष में नहीं है, बल्कि किसान बिल के समर्थन में है। आज स्थिति ये है कि सामान्य किसान अपने किसानी के खेती में और उसमें लगा हुआ है, उसको इधर फुर्सत नहीं देखने की, और इन आंदोलनों के कारण तो उसके उत्पाद मार्केट में जा नहीं पा रहे हैं, इसके लिए कठिनाई हो रही है। यदि इनको यही परेशानी थी तो इनको ये बताना चाहिए कि इस बिल में क्या ठीक हो सकता है। जो बताएं उसको हम ठीक करने के लिए तैयार हैं, हम वार्ता के लिए तैयार हैं, लेकिन ये वार्ता नहीं करना चाहते। ये तो कहते हैं बिल वापस हो, हाँ या ना बताओ। हाँ ना कोई वार्ता के लिए होता है क्या? हाँ ना तो ये होता है कि हम जिद पर अड़े हुए हैं। उनकी जिद पर सरकारें नहीं चलती, सरकार चलती है लोकतंत्र की मर्यादाओं के अनुसार, सरकार चलती है संसद की मर्यादाओं के अनुसार, सरकार चलाती है सांसद, सुप्रीम कोर्ट, इन सब सबका मत है कि ये बिल ठीक है, तो फिर इनके कहने मात्र से नहीं होगा, यदि उसमें कुछ गलत है तो हम संशोधन करने के लिए तैयार हैं।
इस सम्मेलन से क्या किसान कितने जागरूक होंगे?
हम ये मानकर चलते हैं कि किसान आज तो किसान वैसे तो जागरूक है, लेकिन किसानों के बीच में जो इस प्रकार के मत भ्रम फैला रहे हैं, उन भ्रम को न फैला पाए, उसको ठीक करने के लिए हम किसानों के बीच में कहते हैं कि हम तो गांव के लिए जी रहे हैं। गांव को हम चाहते हैं पचासी प्रतिशत गांव उठ जाएगा तभी भारत वैभवशाली दिखेगा। और इसीलिए गांव की एक एक कल्पना हमारी, चाहे आवास हो, सुरक्षा हो, सफाई हो, शौचालय हो, पढ़ाई हो, लिखाई हो, दवाई हो, सफाई हो, सब में तो हम लगातार लगे हुए हैं, गाँव के लिए लगे हैं। और ऐसे किसान के लिए किसान सम्मान निधि, किसान को फसल बीमा, सारी योजनाएं किसान के लिए कर रहे हैं। तो हम तो ये यही बात बताना चाहते हैं किसान को।
तो सीधे तौर पर जो है गांव गरीब और किसान तभी उठ पाएगा जब किसान के लिए किया जाएगा। और साफ बोल रहे हैं कि मोदी सरकार ने जितना किसानों के सम्मान के लिए किया है, शायद ही अभी तक किसी सरकार ने किया है। लेकिन कृषि बिल की अगर बात की जाए तो जिस तरीके से विपक्ष एक मुद्दा बना के किसानों की आड़ में अपनी राजनीति कर रहा है, वो अब नहीं चल पाएगी। कैमरा राहुल चौहान के साथ रामनुज भट्ट, जनतंत्र टीवी, लखनऊ।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.